सब एक है। कुछ भी होने पे पूरा देश क्या होता है, एक साथ हो जाता है। विविध जातियों, धर्म, रीति रिवाजों, संस्कृतियों, भाषाओं आदि का समन्वय भारत में है। भारत वैविध्यपूर्ण होने पर भी वह रंग बिरंगी संस्कृतियों का सर्जन कर सकता है। भारत वसुधैव कुटुंबकम की भावना को विश्व में साकार कर सका है, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत सारी जातियाँ रहती है, जैसे सबके त्योहार अलग है, सबकी भाषाएँ अलग है, रहन सहन अलग है, खान पान अलग है, फिर भी हम एक है, फिर भी हम क्या के नागरिक है, भारत के। संपूर्ण विश्व एक विशाल परिवार है, ऐसी भावना भारत में वेद काल से ही प्रचलित है। हमें हमें चारों दिशाओं में से अच्छे और शुभ विचार प्राप्त हो। ऋग्वेद का संदेश भारतीय संस्कृति की विशालता और व्यापकता का दर्शन कराता है। मतलब हम चारों दिशाओं में सब अच्छे ही अच्छे स्वीकार करें, तो ये किसका संदेश है? ऋग्वेद का। जो हमारे चार वेद है ना, उसमें से पहला वेद जो ऋग्वेद है उसका। भारत ने धार्मिक सहिष्णुता का प्रचार विश्व में किया है, मतलब कि सभी धर्मों का आदर सम्मान करना चाहिए। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो अमेरिका में आयोजित विश्व धर्म परिषद में कहा था, मुझे कहते गर्व हो रहा है कि जिस धर्म का मैं प्रतिनिधि हूँ, मतलब उन्होंने कौन से धर्म से वो थे, हिंदू धर्म से, उस धर्म ने जगत को सहिष्णुता और विश्व बंधुता का पाठ सीखा है। मतलब सभी धर्मों का सम्मान करना चाहिए, सभी एक है, ऐसा कि कोई भी ऐसा अलग अलग नहीं है। हालाँकि अब तो हम लोग ऐसा करते कि हिंदू मुसलमान, लेकिन ऐसा नहीं, हम सब क्या है, एक है। भारत एक असांप्रदायिक देश है। धर्म की दृष्टि से भारत संसार के प्रमुख धर्मों के सम्मिश्रण की भूमिका है, मतलब विभिन्न धर्मों के यहाँ पे लोग रहते हैं, जैसे हिंदू, बौद्ध, जैन, पारसी, इस्लाम, ईसाई धर्म का भारतीय संस्कृति पर प्रभाव देखने को मिलता है। प्राचीन भारतीय ज्योतिधरों ने भी भारत की एकता पर बल देकर समग्र देश को भारतवर्ष ऐसा विशाल नाम दिया था। पवित्र माने जाने वाली सात नदियों का समावेश भारत में रचित प्रार्थनाओं से भी हुआ है। ऋषि मुनियों, सूफी संतों, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, महात्मा गांधी जैसे युग पुरुषों ने हमेशा शांति, समन्वय और विश्व बंधुत्व की बातों पर जोर दिया है। विविधता में एकता भारतीय संस्कृति की सर्वोत्तम विशिष्टता है। जिस तरह महासागरों में नदियों का संगम होता है, उसी तरह अपने देश में विविध धर्मों, संप्रदायों, जातियों, भाषाओं, रीति रिवाजों, परंपरा और उत्सवों का सम्मिश्रण देखने को मिलता है, क्योंकि हम सब उन चीजों को अपनाते भी हैं। भारत में विविध लोग सह अस्तित्व की भावना से अपना जीवन जीते हैं। भारतीय प्रजा ने अपनी इस विशेषता का संवर्धन और हिफाजत की है, जो कि अद्वितीय है। मतलब ऐसी और कोई और कहीं के लोग नहीं कर सकते जैसे भारत के लोगों ने किया है। ठीक है, ये अपना टॉपिक पूरा, ये इसके अभ्यास प्रश्न है, ये आप एक बार देख लेना और इस टॉपिक को वापस समझ लेना। कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप मुझे वापस बोल सकते, ठीक है। Thank you class.